नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे इस चैनल में। आज हम vMix का फुल tutorial आप लोगों को बताने वाले हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है। अगर आप फर्स्ट टाइम में vMix को रन कर रहे होंगे, अगर आपको उसके बारे में नहीं पता होगा तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ज़रूर से ज़रूर सीख जाएंगे। हाँ, एक और बात बताएंगे, आपको हिंदी का इससे अच्छा tutorial कहीं नहीं मिल पाएगा। आपको इस वीडियो में पूरा हमने जो बेसिक है पूरा कवर अप किया हुआ है। ठीक, vMix के बारे में आपको बता दें कि यह एक प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर है जो कि आपको सिक्सटी डेज़ के लिए आपको फ्री फ्री मिल जाता है। उसके बाद आपको कुछ पैसे पे करने होंगे। ठीक, ओबीएस के बारे में बता दें कि ओबीएस एक ओपन सॉफ्टवेयर है जो कि आपको वहाँ फ्री मिल जाता है, मगर उसमें क्या होता है कि Virtual set या मल्टीव्यू और टाइटल, बहुत सारे ऑप्शन आपको उसमें देखने को नहीं मिलते हैं। ठीक, तो इस वजह से यहाँ की यह सॉफ्टवेयर आप देखेंगे कि न्यूज़ वगैरह में, ब्रॉडकास्ट में यही यूज होता है, जो कि प्रोफेशनल लोग यूज करते हैं। इसके आप जैसे ही इसमें ईमेल वगैरह करेंगे तो आपको तुरंत ही रिस्पॉन्स मिल जाएगा वहाँ से, टीम की तरफ से। अगर ओबीएस में रिप्लाई आना तो इम्पॉसिबल है, मगर vMix में ऐसा नहीं है। जैसे ही आपने मेल किया सपोर्ट टीम को, वो तुरंत ही आपको रिस्पॉन्स करेंगे। ठीक, तो vMix में आपको मिनिमम रैम की रिक्वायरमेंट है, आपको बारह जी बी बारह जी बी से ऊपर ही हो। अगर चाहेंगे तो आप एट जी बी भी यूज कर सकते हैं, मगर उसमें थोड़ा हैंग वगैरह की समस्या आपको आएगी। ठीक, अगर ग्राफिक्स वगैरह टाइटल और Virtual set अगर रन करेंगे तो उसमें थोड़ा हैंग का प्रॉब्लम आ सकता है। ठीक, तो मैं सजेस्ट आपको यही करूँगा, तो बारह जी बी रैम हो और आई फाइव आई फाइव होना चाहिए और आई सेवन इससे ऊपर होना चाहिए, तो जिससे आपको बहुत ही स्मूथ चलेगा आपका सिस्टम। हम चलते हैं अपने सिस्टम पे और आपको एक एक ऑप्शन बताते हैं। सबसे पहले हम vMix सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेते हैं। आपको गूगल में टाइप करना है vMix, vMix dot com। आप जैसे ही टाइप करेंगे और एंटर करेंगे आपको vMix के वेबसाइट पे ले जाएगा। ठीक, तो सबसे पहला वाला हमें जो ऑप्शन दिख जा रहा है vMix live video streaming software, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको vMix का वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा। आपको थर्ड नंबर पे डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद आपको इसमें थ्री ऑप्शन दिख जाते हैं, रिलीज नोट्स और download vMix, download vMix desktop capture. अगर आपको डेस्कटॉप कैप्चर करना है तो आप यहाँ से डेस्कटॉप कैप्चर को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, यानी जैसे हम NDI से किसी से कनेक्ट करते हैं उसके लिए हमारा ये दिया हुआ है, ये मैक का है, ये मैक का है और ये विंडो का है। ठीक, तो अगर हमें हमें तो डाउनलोड करना है vMix सॉफ्टवेयर को, तो हम यहाँ से vMix डाउनलोड पे क्लिक करेंगे और जो हमारा न्यू वर्जन होगा सिक्सटी डेज़ के लिए आपको फ्री में डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए हम इसे डाउनलोड कर लेते हैं।
अब जैसे ही हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं कि हमारा डाउनलोड होने लगा। 406 एम बी का कुछ है। तो ठीक, तो हम इसे वेट कर लेते हैं और इसे इंस्टॉल करके ओपन करके आपको दिखाते हैं। ठीक, vMix सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस vMix का देखने को मिल जाएगा। ये हमारा जो है कि यहाँ फाइनल हमारा आउटपुट है और ये हमारा प्रीव्यू है। ठीक, और ये सारे जो हमें देखने को मिल रहे हैं यह सारे हमारे इफेक्ट हैं। ठीक, और ये हमारा फुल स्क्रीन है, जैसे हम दो डिस्प्ले हम यूज करते हैं, जैसे टीवी मान लीजिए यूज करते हैं तो हमारा यूज होता है ये। ठीक, तो ये हमारा प्रेजेंट जो दिख रहा है, प्रेजेंट में अभी जो हम प्रेजेंट में ओपन किए हैं, जो हमारा इसमें रेजोल्यूशन है वो दिखा रहा है। ठीक, और सेकंड पे है हमारा न्यू, हम किस फ्रेम रेट में हम इसे क्वालिटी में रखना चाहेंगे। जैसे फोर के हो गया तो हम फोर के सेलेक्ट करके अपना यहाँ से ऐड कर लेंगे। आप अपने सिस्टम के अनुसार इसे ओपन करके ऑपरेट कर सकते हैं। ठीक, थर्ड ऑप्शन हमें ओपन का दिख जाता है, जिसका यूज यह है कि हम किसी भी प्रोजेक्ट को सेव किए रहेंगे हम यहाँ से ओपन कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पे मान लीजिए हमने यहाँ पे प्रोजेक्ट को इसे हम किसी तरह से एडजस्ट करके टाइटल टीकर जो भी है हमने मेहनत से इसे बनाया, हम चाह रहे हैं कि कहीं और जा कर के हम इसे ओपन कर लें, तो सेम हमारा वर्जन रहेगा तो हम इसे यहाँ से ओपन कर सकते हैं ईजिली। ठीक, सेव का हमारा यह यूज होता है कि जैसे मान लीजिए हमने कहीं पे इसे यूज किया है, वही सेम प्रोसेस यहाँ पे हम यहाँ से सेव कर देंगे, उसे सेव करके वहाँ से जा करके हम इसे ओपन कर सकते हैं। ठीक, लास्ट का हमारा यह यूज होता है, जैसे मान लीजिए लास्ट टाइम में हमने क्या ओपन किया था, हमारा वो डिलीट हो गया या कोई उसमें चेंजेस हो गए, हम उसे यहाँ से लास्ट करके वापस ला सकते हैं। अब अंडो का हमारा यह यूज हो गया, जैसे मान लीजिए हम इसे क्लोज कर दिए, अब हम इसे वापस लाना चाहते हैं तो यहाँ से हम वापस ला देंगे। ठीक, तो हमें यह देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से आपको चार ऑप्शन जो दिख रहे हैं, यह हमारा सोर्स है। ठीक, जो कि vMix में चार सोर्स दिया हुआ है, हम यहाँ से इसका सोर्स का इस्तेमाल इस तरह से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमने कर दिया, अब यहाँ से हम इसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे हमने इसे छोटा कर दिया। अब यहाँ से सोर्स का हमारा चार सोर्स दिया हुआ है, हम इसे वन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा फाइनल में चला जाएगा। ठीक, ये हमारा सोर्स का हम ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं चार। बेसिक का यूज यह होता है जैसे हमने सिक्सटी डेज़ के लिए यूज कर लिया है तो हमें बेसिक में यह देखने को मिल जाएगा, जो कि स्ट्रीम का ऑप्शन नहीं दिखेगा हमें, यह हमें बेसिक में देखने को मिल जाएगा। एडवांस में आप जब सिक्सटी डेज़ के बाद परचेज करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। ठीक, सेटिंग का हम अभी बात करेंगे, अभी हम फाइनल में जब लास्ट में जाएंगे तो आपको सेटिंग का सारे ऑप्शन हम आपको बताएंगे। अभी आते हैं मेन पॉइंट पे, जो हमारा इनपुट पे दिख रहा है, इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे, अभी हम इसी पे चलेंगे। और यहाँ हमारा रिकॉर्डिंग का दिख रहा है एक्सटर्नल, जो हम अगर हम कहीं जूम वगैरह से ले रहे हैं तो हमारा एक्सटर्नल ऑन करके हम यहाँ से कर सकते हैं। और यहाँ मल्टी कॉर्डर का ऑप्शन दिख रहा है, जो कि हम हाई क्वालिटी में अगर वीडियो कॉल वगैरह करते हैं तो हम इसे यूज कर सकते हैं। Playlist का Playlist का हम अभी देखेंगे।
इसमें भी आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाए जो भी हम बारी बारी से अभी दिखाएंगे। तो अभी मेन जो हमारा काम है एड इनपुट का, इसमें सारे हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन होता है जिससे हम यहाँ से हम वीडियो को इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी भी हम वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ओपन करेंगे, यहाँ से ओके करेंगे तो ये हमारा इंपोर्ट हो जाएगा। ठीक, अब सेकेंड हम ऑप्शन हम, हम यहाँ से देखेंगे जो कि डीवीडी का। डीवीडी अगर आपने यूज कर रहे होंगे तो आप यहाँ से डीवीडी का कैसेट वगैरह लगा करके यहाँ से ब्राउज करके आप इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। थर्ड ऑप्शन आपको Playlist का मिल जाता है। Playlist को आप यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं। इस पर क्लिक किए, यहाँ से ओके किए। ओके करने के बाद इस पर माउस से अपने राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन दिखने को मिल जाते हैं, जो कि, अ, हमारा प्ले बैक जो कि स्पीड करने का ऑप्शन आता है और सेकंड हमारा एडिट का। तो हमको एडिट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हमने एडिट पे क्लिक कर दिया, आपको एड इनपुट का ऑप्शन दिख जाएगा, जो कि एड, एड करने के लिए हम यहाँ से वीडियो वगैरह सेलेक्ट कर सकते हैं। मगर मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा जिससे आपका बहुत ही आसान हो जाए। तो आपको इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद यहाँ आपको एक Playlist का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इसे सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद हमने जो जो वीडियो ऐड किया हुआ है यहाँ पे इनपुट में, वो हमारा इसमें शो करने लगा। ठीक, अब हमें जो कुछ Playlist में ऐड करना है, जैसे मान लीजिए वन वीडियो ऐड करना है तो हमें इस एरो पे यानी राइट से इस साइड राइट साइड लेना है, तो हमें इस एरो पे क्लिक कर देना है। अभी हमारा एक वन वीडियो ऐड हो गया। अब हमें दूसरा करना है तो दूसरा भी हमें क्लिक कर देना है। तीसरा करना है, तीसरा भी हमें ऐड कर देना है। चौथा करना है, चौथा भी हमें ऐड कर देना है। अब इसमें हमें टाइमिंग ऐड करना होगा। जैसे मान लीजिए इस पर हम डबल क्लिक करेंगे तो इसमें हमारा टाइमिंग दे रहा है। स्टार्टिंग टाइम क्या आप चाहते हैं कि जो हमारा वीडियो ऐड है हम उसे स्टार्टिंग टाइम में क्या रखें और एंड टाइम में क्या रखें। तो हम चलिए इसमें हम रख देते हैं, जो कि हमारा इसमें हम पाँच सेकंड रख देते हैं। ठीक, हम इसमें पाँच सेकंड रख करके ओके कर देते हैं। ठीक, अब इसमें भी हम कर देते हैं, इसमें पाँच करके ओके कर देते हैं। आप यहाँ से ट्रांजिशन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, आप किस टाइप का ट्रांजिशन देखना चाहेंगे। तो चलिए हम इसमें जूम सेलेक्ट कर देते हैं। अब इसका भी हम पाँच सेकंड रख देते हैं। ठीक, और इसका भी हम दस सेकंड रख देते हैं। ठीक, इसका हम थोड़ा ट्रांजिशन चेंज कर दें सबका।
आप अपने अनुसार से यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। ओके, अब यहाँ से हमें डायरेक्टली किस पे क्लिक करना है, स्टार्ट पे। आप यहाँ से लूप भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जिससे हमारा वीडियो मतलब स्टॉप नहीं होगा, वो चलता रहेगा। तो हम यहाँ से लूप पे क्लिक कर देंगे और स्टार्ट कर देंगे। अभी देखिए हमारा वीडियो है वही पाँच सेकंड जैसे ही हुआ, देख रहे हैं आप, पाँच सेकंड जैसे ये वन टू पाँच सेकंड जहाँ हुआ तुरंत ही हमारा नेक्स्ट वीडियो आ जाएगा। ये देखिए ऑटोमेटिकली अब ये हमारा चलता रहेगा। अब हम देखते हैं अगला ऑप्शन। अगला ऑप्शन हमारा है कैमरे का। हमें कैमरे पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपको राइट साइड में एक एरो का आइकॉन मिल जाएगा जो कि कैमरा लिखा हुआ है। इस पर आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपने जो कैमरा ऐड किया होगा आपका यहाँ पे शो कर जाएगा। तो मान लीजिए हमने अभी कैमरा ऐड नहीं किया है तो हमारा नहीं शो कर रहा है, हम इस पर सिलेक्ट कर देते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको इनपुट सिलेक्ट कर देना है, आपने कौन सा केबल यूज किया हुआ है। तो आपको यहाँ से H D M I, H D I बहुत सारे केबल मिल जाते हैं, आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमने एच डी एम आई लगाया तो H D M I select कर लेंगे। आप यहाँ से रिजोल्यूशन भी सिलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए आपको कौन से क्वालिटी में रखना है, आप यहाँ से सिलेक्ट करके आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पे मिलता है आपको फ्रेम रेट। फ्रेम रेट आपको मैं सजेस्ट करूँगा 59 रख सकते हैं, जो कि ज़्यादा हाई क्वालिटी हो जाएगा। आपको जो डिफ़ॉल्ट है आप यहाँ से आपके अपने अनुसार से सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। तो ये हमारा रहा यहाँ पे डिफ़ॉल्ट वीडियो फॉर्मेट का ऑप्शन। आप वीडियो फॉर्मेट में डिफ़ॉल्ट ही रखें, ठीक। और जो है हमारा ऑडियो इनेबल रखें, ठीक। अब यहाँ पे हमें ट्वेल्व ही रखना है, ठीक। उसके बाद हमें ओके कर देना है। ओके करने के बाद अभी हमारा जो कैमरा, अभी हमने कैमरा लिया नहीं है तो जो हमारा कैमरा है वो ऐड हो जाएगा। आपको इस तरह से, अभी हमने कैमरा नहीं ऐड किया है तो इस वजह से ऐसा ब्लिंक कर रहा है। अब हम अगला ऑप्शन अपना देखेंगे। अगला ऑप्शन हमारा होगा NDI डेस्कटॉप कैप्चर का, ठीक। तो फर्स्ट हमारा NDI दिया हुआ है, सेकंड हमारा है लोकल डेस्कटॉप कैप्चर का, ठीक। NDI का यूज हम तब करते हैं जैसे मान लीजिए हमें लैपटॉप का स्क्रीन हमें इसमें कैप्चर करना है। तो कैप्चर करने के लिए हमें एक छोटा सा आ, उसमें एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि vMix का ही होता है। अब यहाँ से डाउनलोड पे जाएंगे। डाउनलोड पे जाने के बाद आपको download vMix डेस्कटॉप कैप्चर आपको दिख जाएगा। आपको इसे जैसे मैक है आपका तो मैक में इंस्टॉल करना पड़ेगा, विंडो है तो आप विंडो में इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको इस पर क्लिक करके, क्लिक करने के बाद इसे डाउनलोड करके इसे अपने लैपटॉप में उसमें डाल लेना है। डालने के बाद आपको यहाँ से इंटरनेट जो है कि इसमें ऑन कर देना है, सॉरी इंटरनेट ऑन कर देना है, जो कि आप लैन केबल से भी कर सकते हैं और आईपी से भी कर सकते हैं, वाईफाई के थ्रू। ठीक, वहाँ से कनेक्ट करके आप जैसे ही कनेक्ट करेंगे, हाँ ध्यान रखिएगा आपका सेम आईपी होना चाहिए, जो आईपी इसमें हो वही आईपी उसमें होना चाहिए, तभी ये कनेक्ट करेगा। ठीक, वहाँ से कनेक्ट करके जैसे ही कनेक्ट करेंगे आपका इसमें शो होने लगेगा, तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक, अब सेकेंड हमारा आता है लोकल डेस्कटॉप कैप्चर का। लोकल डेस्कटॉप कैप्चर का हमारा जो मान लीजिए लोकल हमने जो विंडो पे चलाया हुआ है वो हम इसमें कैप्चर कर सकते हैं। सपोज मान लीजिए आपने अगर दो डिस्प्ले यूज कर रहे हैं तो अभी दो डिस्प्ले का आपको इसमें ऐड हुआ रहेगा, आपका इसमें शो कर जाएगा। तो आपको अगर दो सेकंड वाला डिस्प्ले आपको इसमें कैप्चर करना है तो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लीजिए हमें इसका ही सिलेक्ट, अभी मन हमने दो डिस्प्ले नहीं लगाया है तो हम इसे ही सिलेक्ट कर लेंगे आपको दिखाने के लिए। यहाँ से हमने सिलेक्ट कर लिया, अभी देखिए हमारा यही पूरा स्क्रीन रिकॉर्ड होने लगा। आप अपने अनुसार से इसे कर सकते हैं। ठीक, अभी हम नेक्स्ट ऑप्शन देखेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन हमारा होगा stream S R T. Stream S R T में आपको इसमें यू आर एल डालना है, यू आर एल डाल के पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपको ऊपर देख रहे हैं बहुत सारे ऑप्शन दिख जाते हैं, आप अपने अनुसार से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। मैं इस पर विस्तार से वीडियो बनाऊंगा। आपको आपको बेसिकली प्रो वर्जन में परचेज करना पड़ेगा। अभी इसके लिए भी प्रो वर्जन में आपको परचेज करना पड़ेगा, तभी आप एक्सेस कर सकते हैं। इसका उपयोग हम तब करते हैं जब मैच वगैरह में हमें सिलेक्ट करना पड़ता है। चार चार इसमें कैमरे आप ऐड कर सकते हैं, बहुत ही फैसिलिटी आपको फेड ट्रांजेक्शन मिल जाते हैं अच्छे तरह से, आप यहाँ से ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं। इस पर भी मैं वीडियो इस विस्तार से बनाऊंगा, अगर आप लोगों का सपोर्ट मिलेगा ज़रूर ज़रूर मैं वीडियो बनाऊंगा। इमेज sequence Stinger, इसका उपयोग हम तब करते हैं जैसे हैवी फाइल फ्रेम वगैरह हमें कन्वर्ट करके लगाना है, हमारा सिस्टम वगैरह हैंग करने लगता है अगर बहुत ज़्यादा हैवी वीडियोस वगैरह उसमें इंस्टॉल करते हैं सिस्टम में, तब हम इसका यूज करते हैं। तो इसका यूज कैसे होता है हम आप लोगों को बताते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से हम ए वी आई या फिर एम ओ वी फाइल इसे हम रिकॉर्ड करेंगे। मान लीजिए आप प्रीमियम प्रो सॉफ्टवेयर से भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। मान लीजिए हमारा वीडियो है, हम यहाँ से थोड़ा सा क्लिक हम इसे रिकॉर्ड कर लेंगे। रिकॉर्ड करने के बाद हम यहाँ से इसे क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद यहाँ से आपको थ्री डॉट दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको vMix वीडियो टूल का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आपका अगर वीडियो कन्वर्ट नहीं होगा तो आप यहाँ से एम पी फोर का वीडियो एम ओ वी फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं आप यहाँ से। ठीक, तो हमारा कन्वर्ट है जो कि हमने उसमें रिकॉर्ड किया था ए वी आई फाइल में, हमने रिकॉर्ड हाई क्वालिटी में किया हुआ है। तो आप यहाँ से करके हम इसे कन्वर्ट करेंगे क्रिएट ए इमेज sequence में। ठीक, तो हम यहाँ से करेंगे और जो हमने फाइल लिया था उसे हम इसे ब्राउज करके सिलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए इसे हम सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद हमें कहाँ रखना है इसका लोकेशन हम दे देंगे। मान लीजिए हम इसका लोकेशन दे देते हैं, तो कुछ भी दे करके हम यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद हम यहाँ से कन्वर्ट कर देंगे। अभी हमारा एक कन्वर्ट होने लगा जो हम रिकॉर्ड किए थे। हमारा जो हैवी फाइल में था ना, हम सिस्टम में ऐड करेंगे तो हमारा हैंग नहीं करेगा। अभी ये कुछ टाइम ले रहा है क्योंकि जो कि हमारा हैवी फाइल था उसे हम अभी देखिए हमारा कन्वर्ट हो गया जो कि हंड्रेड परसेंट, ठीक। चलिए हम इमेज सीक्वेंस को ऐड कर लेते हैं। इस वीडियो को हम क्लोज कर देते हैं। क्लोज करने के बाद हम यहाँ से इमेज सीक्वेंस को ऐड करेंगे, जो कि यहाँ से हम ब्राउज करेंगे। ब्राउज करने के बाद आपको वन से, ये तो हमारा वीडियो हो गया, ये हम ब्राउज करके इसे वन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ओके कर देंगे। ओके करने के बाद कुछ देर हम वेट करेंगे। अब जैसे ही वेट करेंगे अब हमारा इसमें ऐड हो जाएगा, ठीक। तो जो कि हमारा हैवी फाइल था वो हमारा एकदम नॉर्मल जेपीजी में हो गया, ओ सॉरी पीएनजी में हो गया। अब यहाँ से हम दिखा दें आपको, जो कि हमारा ये पीएनजी फाइल में हो गया, देख रहे हैं ये बिल्कुल पीएनजी फाइल में हमारा हो गया, जो कि हमने कुछ ही सेकंड का लिया था, वीडियो हमने प्ले भी नहीं किया था। अगला ऑप्शन हम देखेंगे। अगला ऑप्शन हमारा होगा video Delay का। video Delay यानी हम जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए मान लीजिए हमने कोई भी वीडियो इसमें इस, अभी चल रहा है हमारा लाइव में, तो हमें क्या करेंगे कि हमें इसे डिले करना है। मान लीजिए हमारा चल रहा है, ठीक। अब हमें इसे डिले करना है। डिले करने के लिए हमें video Delay पर क्लिक करना है। आप यहाँ से आउटपुट सेलेक्ट कर लेंगे, रेजोल्यूशन सेलेक्ट कर लेंगे, जो कुछ आप रखना चाहें यहाँ से सिलेक्ट करके अपने अनुसार से इसे कर सकते हैं, ठीक। तो हमने इस पर कर दिया। इस पर करने के बाद आपको यहाँ से जो सेकंड कितने प्रति सेकंड आपको रखना है वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। फ्रेम रेट आप कितने प्रति सेकंड रखना चाहते हैं, ठीक। वहाँ से करने के बाद ओके कर देंगे। अब ओके करने के बाद आपको इस तरह से मिल जाएगा। आप यहाँ से इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं, इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं तुरंत ही। मान लीजिए इसे हमें रिकॉर्ड करना है, अब यहाँ से रिकॉर्ड करके हम सेव कर लेंगे। अब जब जो मान लीजिए हमने सेव किया हुआ है, अभी हमने जो सेव किया हुआ है अभी देख रहे हैं तत्काल ही हमारे सामने वीडियो दिख गया है। अब हम इसे चाहेंगे तो यहाँ से हम आ, स्लो करके इसे हम प्ले, मान लीजिए इसे हम स्लो करके यहाँ से हम इसे प्ले कर सकते हैं। अभी ये फास्ट हो गया, अब यहाँ से हम स्लो कर सकते हैं, एकदम स्लो हो गया, ठीक। आप यहाँ से रिकॉर्ड करके आप यहाँ से ड्यूरेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। यही था हमारा video Delay का ऑप्शन। अब अगला ऑप्शन हमारा जो आता है वो आता है इमेज का। इमेज का इमेज का हम यूज कैसे करते हैं, यहाँ से हम इमेज पे जाएंगे, यहाँ से हम ब्राउज करेंगे। ब्राउज करने के बाद आप मान लीजिए कोई भी लिए हैं, अपना लोगो ही लिए हैं, तो आप लोगो पे सिलेक्ट कर लेंगे। लोगो पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अभी देखिए हमारा पीएनजी में आप रख सकते हैं या फिर जो भी हो जेपीजी में, आप यहाँ से करके आप इसे रिसाइज वगैरह आप यहाँ से लोगो वगैरह सेट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसे हम लोगो छोटा वगैरह करना है तो आप अपने अनुसार से, अभी हम इस पर बताएंगे आपको जो कि बिल्कुल अच्छे तरीके से, ठीक। यहाँ से हम इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं। इमेज वगैरह आप सेलेक्ट करना चाहें तो आप यहाँ से, सॉरी, इमेज यहाँ से ब्राउज करके आप यहाँ से कोई भी इमेज एक सेलेक्ट करना चाहें तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा इमेज हो गया, ठीक। यहाँ से हम इमेज सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। अब अगला ऑप्शन हम देखेंगे। अगला ऑप्शन हमारा होगा जो कि है फ़ोटोज़ का। फ़ोटोज़ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ से ब्राउज करेंगे। ब्राउज करने के बाद एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हमें कोई फ़ोटो लेना है तो फ़ोटो को हम डाउनलोड पे सिलेक्ट करेंगे। जो जिस फोल्डर में हमने रखा हुआ है फ़ोटो उसे हम सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अब इसे, क्योंकि हमें जो फ़ोटोज़ रखना है यहाँ से हमें फोल्डर ही सिलेक्ट करना है, फ़ोटो को नहीं सिलेक्ट करना है। फोल्डर, हमें फोल्डर में सारे फ़ोटोज़ रख लेना है एक सीक्वेंस में, ठीक। उसे हमें सिलेक्ट करना है। फोल्डर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से हमें सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हम ओके कर देंगे। अभी ओके करने के बाद अभी देखेंगे हमारा जो हमने फोल्डर बनाया हुआ था आपके सामने इस तरह से प्ले होने लगा, ठीक। आप यहाँ से राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आपको स्लाइड शो सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से ट्रांजैक्शन भी ऐड कर सकते हैं, आप कित, किस अनुसार से ट्रांजैक्शन चाहते हैं, ठीक। आप यहाँ से फेड भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जो कि आप एक एक फ़ोटो पे लगा सकते हैं। आप यहाँ से इसमें क्या रखना चाहते हैं, मान लीजिए इसमें हम फ्लाई कर दे रहे हैं, ठीक। आप अपने अनुसार से इसे सिलेक्ट करके ऐड कर सकते हैं। अब यही हमारा फ़ोटोज़ का ऑप्शन रहा। अब अगला ऑप्शन हम देखेंगे, जो कि अगला ऑप्शन हमारा है फ़ोटोज़ बाद पावर पॉइंट का। पावर पॉइंट आप जैसे नॉर्मली हमने फ़ोटो का बताया वैसे ही पावर पॉइंट का है। आप यहाँ से पावर पॉइंट को ब्राउज करके सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे कलर का ऑप्शन दिख रहा है आपको। कलर का ऑप्शन आप यहाँ से कलर को सिलेक्ट करके यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए इसे लेना है, यहाँ से हम कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको इसमें ट्रांसपेरेंट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। ट्रांसपेरेंट भी फ़ोटोज़ आप कलर ऐड कर सकते हैं, ठीक। यहाँ से लेकर के आप ऐड कर सकते हैं। हमारा अगला ऑप्शन आता है ऑडियो का। ऑडियो आप यहाँ से ब्राउज करके यहाँ से नॉर्मली मान लीजिए हमने यहाँ से कुछ लिया है डाउनलोड में, तो मान लीजिए यहाँ से हमने ऑडियो इसमें हमने रखा हुआ है, यहाँ से हम इसे ऐड करके हम प्ले कर सकते हैं।
ठीक, अब अगला ऑप्शन हमारा होगा Audio इनपुट का। Audio इनपुट का हम यूज करते हैं, जैसे मान लीजिए हम नॉर्मली बेसिक अभी हमने जो लगाया हुआ है माइक्रोफोन लगाया हुआ है, जो कि हमारा यूएसबी है, नॉर्मल हमने लगाया हुआ है बोया का माइक। आप यहाँ से यूज कर सकते हैं, हमने हाई क्वालिटी का माइक नहीं लगाया है। आप इसमें आहूजा का और सेवर का माइक ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ से ओके करके आप यहाँ से ओके कर देंगे। अब जैसे ही ओके करेंगे आपके सामने ऐसे लेवल उठने लगेगा। ठीक, अब यहाँ से इसके मिक्सर का ऑप्शन दिख जाएगा। आप यहाँ से इससे जैसे Audio का ऑप्शन है, आप यहाँ से Audio पे जा करके इसका gain high quality low quality कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ से हम इसे फुल कर देंगे। अभी देखिए हमारा जो लेवल दोनों साइड का नहीं उठ रहा था, अभी हमारा ये दोनों उठने लगा। इसमें बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आपको चैनल को सेपरेट मोनो में कर देना है, जिससे कि बाहर की आवाज़ हमारे तक नहीं आएगी। ठीक, तो ये हमारा Audio का ऑप्शन रहा। अगला ऑप्शन हम देखेंगे vMix में, जो कि है Title का। Title आपको इसमें ज़बरदस्त मिल जाता है, जो कि 115 Title आपको फ्री मिल जाएंगे। Title हो गया, जीटी Ticker हो गया, बहुत अच्छे अच्छे Ticker मिल जाएंगे आपको। यहाँ से जीटी स्कोर बोर्ड मिल जाएगा, जो कि आप देख रहे हैं ये भी बेस्ट है। यहाँ से जीटी टेस्ट मिल जाएंगे, जीटी टाइमर मिल जाएंगे, जीटी Title आपको मिल जाएगा, जो कि एनिमेटेड नहीं है, यह नॉर्मल वाला है। एनिमेटेड आपको Title ये मिल जाएंगे पूरा। ठीक, अब यहाँ से Title एनिमेटेड मिल जाएंगे। दो स्कोर बोर्ड दिया हुआ है, जो कि मैच वगैरह में आप यूज कर सकते हैं इसे। टाइमर है, जो कि आप टाइमर में न्यूज वगैरह में लगा सकते हैं इसे। यहाँ से Ticker का ऑप्शन है, Ticker आप इसे यूज कर सकते हैं। यहाँ से टेस्ट का ऑप्शन है, मल्टी व्यू का ऑप्शन है। मल्टी व्यू का ऑप्शन आप नॉर्मली देख लेंगे। मल्टी व्यू का यूज कैसे करते हैं हम आपको बता दें। जैसे मान लीजिए इसे हमने लिया हुआ है, यहाँ से हम इसे ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद जैसे मान लीजिए इसे हम ले लेते हैं यहाँ से। अब हमें इसे ऐड करना है इसमें, तो हम यहाँ से एक ब्लैंक पेज ले लेंगे। ब्लैंक पेज हमने ले लिया। फर्स्ट हमें आ, करना क्या है कि मल्टी व्यू में जाना है। मल्टी व्यू में जाने के बाद हमें हमने जो मल्टी व्यू लिया था उसे हमें सेलेक्ट कर लेना है। सॉरी, हमें पहले वीडियो सेलेक्ट कर लेना है। एम पी फोर video select कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ से मल्टी व्यू सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ से वीडियो को हमें पोजीशन में कर लेना है।
ठीक, अब यहाँ से हमने इसे पोजीशन में कर लिया। अब इसे हम यहाँ से प्ले कर देंगे। आप इस तरह से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक, और ऑप्शन आपको Title में देखने को मिल जाएगा, जो कि social media का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि अच्छा अच्छा है। आप यहाँ से इसे करके एडिट करके मैसेज वगैरह आप यहाँ से आसानी से लिख सकते हैं। इसमें मान लीजिए इसके हमें ऊपर लिखना है तो यहाँ से हम करके यहाँ से टेक्स्ट हम ऐड कर सकते हैं। इसमें यहाँ से राइट क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करने के बाद आप कुछ भी यहाँ से फाइव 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 कुछ भी लिख सकते हैं। इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं आप यहाँ से। मान लीजिए येलो हमें सेलेक्ट करना है, येलो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए अभी कलर इसका टेक्स्ट का चेंज हो गया। यहाँ से हम फॉन्ट साइज भी अगर हिंदी लिखना चाहें तो हिंदी भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपको हिंदी लिखने के लिए आप यहाँ से टाइप करेंगे, आपको निर्मला यूआई करके होगा या एरियल यूनिकोड, आप इसे नोट कर लीजिएगा। ये रहा। अगर हिंदी टाइप करना है आपको तो इस पर करके आप अप्लाई करके ओके करके आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर बोल्ड मीडियम आपको लेना है तो आप वहाँ भी सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके यहाँ से साइज का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ से आप ड्यूरेशन मिल जाएगा, आप किस स्पीड में चाहते हैं Title हमारा चले। ठीक, अब यहाँ से डाटा सोर्स का ऑप्शन यह होता है, जैसे हमने मैनुअली मान लीजिए एक्सेल सीट में या नोटपैड में हमने लिखा हुआ है तो यहाँ से जा कर के हम इसे इंपोर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम कोई भी लिए हैं तो यहाँ से मैनेज में जा कर के हम उसे प्लस करके एक्सेल सीट हमारा है, हम उसे ब्राउज करके इन, ऐड कर लेंगे। ठीक, उसे ऐड करने के बाद यहाँ से हम डिलीट भी कर सकते हैं, जितना चाहे जितना एक्सेल हम सीट हम इसमें अपना ऐड कर सकते हैं। आप इसमें इसका भी यूज, यूज कर सकते हैं, यूटीसी का भी यूज करते हैं। बेसिकली न्यूज वगैरह में यूटीसी का यूज होता है। हमने अभी उस पर वीडियोस नहीं बना है क्योंकि हमें उस पर फुल जानकारी नहीं है। ठीक, यूटीसी का हमें फुल जानकारी नहीं है, इसलिए हम उस पर वीडियोस नहीं बनाए हैं। अब जैसे ही जानकारी ले लेंगे हम ज़रूर यूटीसी पे वीडियो बनाएंगे। ठीक, अभी हमारा ये हो गया। Title में आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से ऑल ऑप्शन मिल जाएंगे जो कि आपको यहाँ से दिख जाएगा, जो कि बहुत ही बढ़िया है। जैसे मान लीजिए कोई भी आपको Title लेना हो, यहाँ से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए इसे ही हमें लेना है। लेने के बाद हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। तो आप हमें Ticker ऐड करने के लिए सबसे पहले ऐड इनपुट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद Title पे, Title पे जाने के बाद Ticker पे जाना है। Ticker पे जाने के बाद आप यहाँ से कोई भी सिलेक्ट कर लेंगे। मान लीजिए हम यही सिलेक्ट कर ले रहे हैं। Ticker सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से इसे हम प्ले कर देंगे। प्ले करने के बाद अभी देखिए हमारा इस तरह से चलने लगा। ठीक, अभी हम इसमें चाह रहे हैं कि कुछ एडिट करना, जैसे मान लीजिए इंग्लिश का हमने नोटपैड में ऑलरेडी लिख करके रखे हैं, हम इसमें इसे कॉपी करके उसमें पेस्ट कर देंगे। इसे हम इसमें कंट्रोल अपने कीबोर्ड से कंट्रोल ए करके कंट्रोल we कर देंगे। ठीक, अभी हमने पेस्ट कर दिया, इसे हम चला करके देखेंगे। अभी देखिए हमारे सामने इस तरह है। हम इसे थोड़ा फॉन्ट का साइज थोड़ा इसे हम इंक्रीज कर देंगे जिससे अच्छा हमारा दिखने लगे। आप यहाँ से प्लस का आइकॉन दिख जाएगा, आप यहाँ से इसे माइनस प्लस कर सकते हैं, छोटा बड़ा। ठीक, अब यहाँ से वॉच टाइम है जो कि आप यहाँ से टाइमिंग घटा सकते हैं, जैसे स्पीड हमारा कितना हो, अगर स्लो चल रहा हो तो यहाँ से आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। हम चलिए फास्ट कर देते हैं। अब यहाँ से हम कलर भी चेंज कर सकते हैं, चाहे तो हम टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं, आप जो चाहें तो। यहाँ से फॉन्ट का साइज आपको दिख जाएगा, जो कि आप यहाँ से अगर इंग्लिश है ठीक है, हिंदी में भी हम दिखाएंगे आपको। यहाँ से आप अपना साइज वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम एक हिंदी में ले लेते हैं और आपको दिखाते हैं। यहाँ से क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, हमने नोटपैड में ऑलरेडी लिख करके रखा हुआ है हिंदी का। हम चलिए इसे भी दिखा देते हैं आपको। इसे हमें कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसे हमें, हमें पेस्ट कर देना है ये भी। अभी देखिए हमारा देने लगा। अगर आपका नहीं दे रहा हो तो आपको फॉन्ट साइज में जाना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिसका पहला ऑप्शन रहेगा निर्मला यूआई या फिर एरियल यूनिकोड एमएस। ठीक, अभी ये एरियल यूनिकोड एमएस दिख गया आपको, निर्मला यूआई भी दिख जाएगा अगर आप खोजेंगे तो। ठीक, ज़रूर से ज़रूर मिलेगा अगर हिंदी आपका ना हो। दो ऑप्शन देता है जिससे आप हिंदी में कन्वर्ट कर सकते हैं फॉन्ट साइज को। अब यहाँ से फॉन्ट साइज भी बोल्ड कर सकते हैं और यहाँ से साइज भी बढ़ा सकते हैं। ठीक, वही टाइमर है जो आप इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं, लेफ्ट राइट यहाँ से कर सकते हैं आप। आप चाहें तो राइट साइड से जाने लगेगा हमारा Ticker. तो यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और Ticker.
ठीक, मेन चीज़ है हमारा ये प्लस का, प्लस का बहुत अच्छा है। जैसे मान लीजिए एक हमने टिकर ऐड कर दिया, अब चाह रहे हैं इंग्लिश भी हमारा ऐड हो जाए, जिससे कि हमें बार बार कॉपी पेस्ट ना करना पड़े, तो उसके लिए हमें इसे कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद फिर से हमें इसमें पेस्ट कर देना है, कंट्रोल we कर देंगे कीबोर्ड से। अब पेस्ट कर देंगे। अभी देखिए हमारा एक जो हमने इसे भी ऐड कर लिया। अब हिंदी का करना है तुरंत हिंदी का हो जाएगा, इंग्लिश का करना है तुरंत इंग्लिश का हो जाएगा, एक ही साथ में। बहुत ही इजी आसान तरीका है, आप इसको यूज करके आसानी से टीकर चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ठीक, आई होप कि आपको इसमें एक मैं न्यूज़ का दिखा देता हूँ, जो कि हेडलाइंस है और डिस्क्रिप्शन है। आप यहाँ से नाम वगैरह, टीकर वगैरह, टेस्ट वगैरह ऐड कर सकते हैं। ठीक, तो हमने यहाँ से टेस्ट ऐड कर दिया। अब यहाँ से आप Logo add कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम एग्जांपल के लिए लोगो ले लें, vMix का ही ले ले रहे हैं। आप यहाँ से लोगो ले लेंगे, अब इसे हम ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद हम यहाँ से प्ले कर देंगे। अभी हम उसे हटा दे रहे हैं। ठीक, अभी देखिए हमारा ये चलने लगा एकदम न्यूज़ की तरह। अब यहाँ से हम इसका कलर कर देंगे जिससे आपको थोड़ा अच्छा लगने लगे, नहीं तो ऐसे ब्लैक ब्लैक लग रहा है। तो यहाँ से हम प्ले कर देंगे इसे। सोर्स का इस्तेमाल करके हम ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं। आप भी यहाँ से एडिट कर सकते हैं, टाइम भी लगा सकते हैं, हेडलाइंस भी भी ऐड कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ से Title लेते हैं। Title पे जाने के बाद जी टी Stinger हमें दिख जाएगा। एक हम G T Stinger Stinger select करने के बाद हम यहाँ से ब्राउज कर देंगे। ब्राउज करने के बाद यहाँ से हम कोई भी लोगो, vMix का ही लोगो हम सेलेक्ट कर ले रहे हैं, यहाँ से ओपन कर देंगे। ओपन करने के बाद अभी हम यहाँ से Stinger हमने सेलेक्ट करके रखा हुआ है, यहाँ से आप Stinger ऐसे कर सकते हैं। मान लीजिए कोई भी वीडियो हो, वीडियो चल रहा है हमारा, अब यहाँ से हम Stinger अगर करेंगे तो लूप पे कर दिया, हम यहाँ से Stinger करेंगे तो हमारा इस तरह से Stinger आपको देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ से इफेक्ट मिल जाएगा Stinger का। और बकाया इसमें कुछ नहीं, मैंने इस पर विस्तार से वीडियोस बनाया है, आप जा कर के वहाँ देख सकते हैं।
ऐड इनपुट पे जाने के बाद हम यहाँ से Virtual set एक ले लेंगे। मान लीजिए कोई भी हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे जो कि बहुत ही इजी हो, तो हम यहाँ से कोई भी ये चलिए हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम कट कर देंगे। कट करने के बाद यहाँ सेटअप पे जाएंगे। सेटअप पे जाने के बाद आप यहाँ से स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी हम यहाँ से करके इस पे सेलेक्ट करके हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। ठीक, आप कोई भी बैकग्राउंड में अपने अपने अनुसार से ऐड कर सकते हैं। इसमें आप इसे अगल बगल राइट साइड लेफ्ट साइड यहाँ से कस्टमाइज करके आप यहाँ से इसे रख सकते हैं बिल्कुल ही नॉर्मली। अब यहाँ से हमारा जो फोरहेड है, यहाँ हमारा जो टेबल है, इसे हम इसे राइट साइड राइट लेफ्ट कर सकते हैं। अब टैलेंट का ऑप्शन आया है। टैलेंट मेन हमारा जो इसमें रखना है, हम यहाँ से इसे ऐड कर देंगे। मान लीजिए हमने एक ग्रीन वीडियो लिया है, अब ग्रीन वीडियो हम चाह रहे हैं कि उसमें ऐड हो जाए, तो हम यहाँ से क्रोमा की करेंगे। क्रोमा की से यहाँ से इस बैकग्राउंड को हम रिमूव कर देंगे। डायरेक्टली दो करेंगे और यहाँ से हम बैकग्राउंड को रिमूव कर देंगे। अभी देखिए हमारा एकदम फिट जो कि बैठ गया। आप यहाँ से साइज भी एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक, आप सारे चाहे बैकग्राउंड को जो चाहे तो आप कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अनुसार से। अब स्क्रीन को हम स्क्रीन पे लगा देते हैं। अब मान लीजिए कोई भी वीडियो लिए रहे हैं या हो रहे हैं, आप यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। अभी देखिए हमने लगा दिया, बिल्कुल सटीक बैठ गया। ठीक, अब यहाँ से हम छोटा बड़ा अपने अनुसार से कट, आपको frame medium small cut cut का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि इफेक्ट है। यहाँ से चार चारों आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से जूम इन कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, जो कि देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ से ताकि एक और हम ले लेते हैं, चलिए हम इसे ले लेते हैं। अब यहाँ से लेफ्ट में दे रहा है, लाइट राइट में आपको बहुत ही आसान तरीके से ये बताया हुआ है। अब यहाँ से लेफ्ट में हमें रखना है तो यहाँ से हम लेफ्ट में ऐड कर लेंगे, और राइट में रखना हो तो राइट में हम ऐड कर लेंगे। हमने ऑलरेडी वीडियोस रखा हुआ था तभी जा कर के हम ऐड कर रहे हैं। इसे हम कस्टमाइज कर लेंगे। यहाँ से मल्टी व्यू पे जा कर के यहाँ से पोजीशन पे जाने के बाद यहाँ से हम इसे कस्टमाइज कर लेंगे। अगर आपको यहाँ ना समझ में आए तो मैंने एक वीडियो और बना के रखा है, आप उसमें देख लीजिएगा। अब राइट साइड में भी हम यहाँ से ऐड कर लेंगे। अब इसे भी हम कस्टमाइज कर लेंगे। पोजीशन पे जाएंगे, यहाँ से इसे हम कस्टमाइज कर लेंगे।
ठीक है, अब यहीं से हम प्ले कर देते हैं। अभी देखिए हमारा एकदम आसान तरीके से ऐड हो गया। अब यहाँ से हम कट कर सकते हैं, जितने चाहें उतने हम ऐड करके ऑलरेडी, जितने चाहें उतने ऐड करके हम ऑलरेडी रख सकते हैं और इसे हम शॉर्टकट ऐड करके इसमें इफेक्ट यूज कर सकते हैं। यहाँ से ये भी ऐड कर सकते हैं वन टू करके, सेम जैसे हमने बताया वही सेम प्रोसेस इसका भी रहेगा। आप यहाँ से इसे बैकग्राउंड में ऐड कर सकते हैं, इस तरह से आप इसे ऐड कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ से ब्लैंक भी लेकर के आप यहाँ से सारे के सारे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने एक वीडियो ले लिया, एक यहाँ से हमने दो वीडियो, तीन वीडियो, चार वीडियो। अब यहाँ से हम एक ऑप्शन चार का देख लेंगे, चार पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए हमारा जो चार का फ्रेम था ऑटोमेटिकली बन के रेडी हो गया हमारा। अब चाहे तो हम दो का ही बना सकते हैं, बारी बारी से यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं इसका। I hope कि आप सीख गए होंगे। बहुत ही नॉर्मल है, मैंने बहुत वीडियो बनाया है, एक दो वीडियो बनाया है जिसमें आप उसी के आधार पे जो भी मल्टी व्यू आपको मिलेंगे, सॉरी Virtual set मिलेंगे, आप इसके आधार पे एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से बॉर्डर भी आप सेट कर सकते हैं। पोजीशन पे जाने के बाद यहाँ से बॉर्डर सेट करेंगे। आप यहाँ से कलर वगैरह सेलेक्ट करके यहाँ से हम पाँच नंबर कर दें, सॉरी पाँच नंबर करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, दस, दस नंबर ठीक रहेगा। ठीक, यहाँ से दस नंबर हमने, अब जितने भी आप यहाँ से जा करके नंबरिंग करके आप यहाँ से सारे में बॉर्डर ऐड कर सकते हैं। जितने सारे हैं सब में आप बॉर्डर ऐड कर सकते हैं, अपने अनुसार से इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। Web Browser का यूज क्या होता है हम चलिए वो देखते हैं। Web Browser पे आपको लास्ट में दिख जाएगा Web Browser का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे यूआरएल पेस्ट करना होगा। जैसे एग्जांपल के लिए मान लीजिए हमें फेसबुक, ट्विटर कोई भी वीडियो हो उसका हमें लिंक को कॉपी करना है। तो एग्जांपल के लिए मैं यूट्यूब का बता दे रहा हूँ। जैसे हमने एक ओपन करके रखा हुआ है अपना ही वीडियो, हमें इसे कॉपी करना है। यूआरएल आपको टॉप पे मिल जाएगा यहाँ से, इसका हमें कंट्रोल ए करके कीबोर्ड से कंट्रोल सी कर देना है। ठीक, हमें इसका यूआरएल कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद सीधा डायरेक्टली हमें अपने Web Browser में आना है। Web Browser में आने के बाद हमें इसे पेस्ट कर देना है।
पेस्ट करने के बाद ओके कर देंगे। कोई भी लाइव चल रहा हो या फिर कोई भी सेशन चल रहा हो, हम उसका लिंक कॉपी करके यहाँ से हम लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं अपने यूट्यूब पे, अपने फेसबुक पे नॉर्मली हम यहाँ से कर सकते हैं। अभी थोड़ा हम वेट कर लेंगे, थोड़ा नेट का इशू है, इस वजह से हमें देखने को मिल सकता है, थोड़ा देर हम वेट कर लेंगे। अभी देखिए हमारे सामने इस तरह का ऑप्शन दिख जाएगा। ठीक, अभी हमारा एक्सेस कर रहा है, जो कि हमारा नेटवर्क थोड़ा स्लो है। अब देखिए हम यहाँ से इसे प्ले कर सकते हैं। अब यहाँ से हम कुछ भी कर सकते हैं। मान लीजिए हम इसे फुल स्क्रीन में करना है तो यहाँ से हम फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे फुल स्क्रीन कर देंगे। <clears throat> ठीक, यहाँ से हम चलिए इसे फुल स्क्रीन में कर लेते हैं, फुल स्क्रीन कर सकते हैं। ठीक, तो अभी देखिए हमारा इस एकदम अच्छे से चलने लगा। ठीक, अब यहाँ से हम इसे प्ले कर सकते हैं, अपना अनुसार से इसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो यही हमारा Web Browser का ऑप्शन है, हम यहाँ से स्ट्रीम कर सकते हैं, फेसबुक, ट्विटर सब पे हम यहाँ से स्ट्रीम कर सकते हैं डायरेक्टली। हम यहाँ से वीडियो कॉल का ऑप्शन देखेंगे, आपको एड इनपुट पे जा करके लास्ट में वीडियो कॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से लिंक को कॉपी करेंगे, सीधा डायरेक्टली मेल से या फिर व्हाट्सएप से आप इस लिंक को शेयर कर देंगे जिसको जोड़ना हो। आप यहाँ से वीडियो सोर्स में आउटपुट, आपको बीट रेट का 720 एमबीपीएस करना है अगर फ़ोन से कनेक्ट करना है तो, ठीक, नहीं तो वहाँ से आप आईडी वगैरह पासवर्ड, मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा कि नॉर्मली लिंक से आप कॉपी करके अपने व्हाट्सएप से आप उसे शेयर कर सकते हैं। ठीक, लिंक को कॉपी करेंगे और यहाँ से व्हाट्सएप पे हम यहाँ से इसे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद वो जो व्यक्ति होगा अगला हमारे जो जिस पे के पास जिसके पास हम भेज रहे हैं उस पर लिंक पे क्लिक करेगा और यहाँ से ज्वाइन हो जाएगा। और ज्वाइन होते ही वहाँ से vMix को हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ से लिंक पे क्लिक करेगा और क्लिक करने के बाद यहाँ से हम इसको ओके कर देंगे। हमने इस पर विस्तार से वीडियोस बनाया है, आप अगर चाहेंगे तो Playlist में जा कर के देख सकते हैं, आपको पूरा कंफर्म हो जाएगा। ठीक, अब हम स्ट्रीम का देखेंगे। स्ट्रीम के लिए हमें सबसे पहले सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद चलिए हम एक वीडियो ऐड कर लेते हैं। ऐड हमने वीडियो एक ऐड करके रखा हुआ है, हम इसे प्ले कर देते हैं जिससे हमारा स्ट्रीम में दिखेगा। ठीक, हमें यहाँ से लूप कर दिया, इसे प्ले कर दिया, ये ऑटोमेटिकली चलता रहेगा। उसके बाद स्ट्रीम करने के लिए हमें एक सेटिंग का आइकॉन दिखेगा, इस पर हमें क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद आप देख रहे हैं कि इस तरह से आपको दिख जाएगा, जो कि हमारा one two three, one two three का मतलब यह है कि हम इसमें तीन स्ट्रीम एक साथ कर सकते हैं, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम। ठीक, आप जो चाहें तीन स्ट्रीम एक साथ आप कर सकते हैं। ठीक, आप यहाँ से चाहें तो यहाँ से डायरेक्टली आप फेसबुक सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए अभी फेसबुक यहाँ पे होगा, यूट्यूब पे भी लाइव कर सकते हैं और फेसबुक का भी आपको दिख जाएगा यहाँ पे। फेसबुक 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 फेसबुक, ये रहा फेसबुक, ठीक। आपको फेसबुक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप ऐसे ही तीनों में स्ट्रीम कर सकते हैं। तो चलिए हम यूट्यूब पे आप लोगों को दिखाएंगे एक करके, एक हम स्ट्रीम करके आप लोगों को दिखा देते हैं। सबसे पहले आपको नन करना है, ठीक। अभी हम स्ट्रीम की और यूआरएल से लाइव करेंगे, ठीक। तो उसी लिए हमें इसे नन कर देना। नन करने के बाद हमें कस्टम आरटीएमपी सर्वर पे करना है, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ से एक यूट्यूब अपना ओपन कर लेंगे। एग्जाम्पल के लिए हमने यूट्यूब ओपन किया हुआ है और यहाँ से हमने लॉगिन कर लिया है, जो कि हमारा एक पुराना चैनल है। मैं उस पर भी अभी वीडियो नहीं डाल रहा हूँ, फ्यूचर में अगर ज़रूरत पड़ेगी तो ज़रूर ज़रूर मैं डालूँगा, ठीक। तो हमने एक लॉगिन करके रखा हुआ है, आपको भी लॉगिन कर लेना है। इसमें लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ से वीडियो का आइकॉन मिल जाएगा जो प्लस का आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको गो लाइव पे जाना है। अभी मान लीजिए हमने इसे गो लाइव पे चले गए, ठीक। अब गो लाइव पे जाने के बाद आपको यहाँ से मांग रहा है कि लेटर डेट, यानी आप शेड्यूल करेंगे तभी तो लाइव कर पाएंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले हमें शेड्यूल करना पड़ेगा लाइव के लिए। तो हम यहाँ से स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे, अब यहाँ से गो पे कर देंगे और इसे हम क्लोज कर देंगे, ठीक। अब यहाँ से हम शेड्यूल कर देंगे इसे, ठीक। तो अब यहाँ शेड्यूल पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइटल डालना है। जैसे एग्जांपल के लिए मान लीजिए हमें जो भी लाइव जाना है, जिस भी आप टेक्निकल जो भी हो अपने अनुसार से आप इसमें टाइटल डाल लेंगे। हम यहाँ से टेस्टिंग डाल लेने हैं, ठीक। अब यहाँ डिस्क्रिप्शन में अपना पूरा भर देंगे, जो भी है वो आप अपने अनुसार से यहाँ से भर देंगे। टैग, डिस्क्रिप्शन टैग आप किस कैटेगरी में डाल रहे हैं वो भी सिलेक्ट कर लीजिएगा आप। अगर एजुकेशन होगा तो एजुकेशन सेलेक्ट कर लीजिएगा, ब्लॉग का होगा ब्लॉग पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे अपना जो एलवेंड है, सॉरी थंबनेल है, आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, ठीक। और यहाँ से Playlist में भी आप ऐड कर लेंगे। अब यहाँ से आपको नो करना नहीं भूलना है, आपको यहाँ से नो कर देना है, ठीक। नो करने के बाद यहाँ से सी मोर पे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ से टैग का ऑप्शन दिखेगा। टैग को ज़रूर डालें जिससे हमारा सर्च लिस्ट में आए, हमारा जो लाइव रहेगा वहाँ सर्च लिस्ट में जाए। आपको दोबारा कुछ नहीं करना है, बस स्क्रॉल करते ही आना है और कुछ नहीं करना। अब यहाँ से हमें नेक्स्ट कर देना है। अब डिस्क्रिप्शन में कुछ भी, भी डाल दें, मान लीजिए टेस्टिंग, ठीक। इसमें भी हमने टेस्टिंग डाल दिया। यहाँ से नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ से लाइव का ऑप्शन दिख जाएगा, लाइव पे भी कर सकते हैं। आपको यहाँ से मेन सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन आपको दिख जाता है एनी वन। आप चाह रहे हैं कि स्ट्रीम हमारा लाइव हो तो कोई हमें सब्सक्राइब करे तब जाके हमें कमेंट कर पाए, तो आपको यहाँ पे सब्सक्राइबर मोड पे क्लिक कर देना है। अब क्लिक करेंगे तो जो हमें सब्सक्राइब किए रहेगा वही हमें कमेंट कर पाएगा, ठीक। आप यहाँ से टाइमिंग भी ऐड कर सकते हैं, कितने मिनट तक वेट करे हो उसके बाद आपको कमेंट कर पाएगा, ठीक। तो आप यहाँ से एनी ड्यूरेशन कर सकते हैं और यहाँ से हम नन कर दे रहे हैं जिससे इसकी हमें कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक। अब यहाँ से हम नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ से देख सकते हैं कि आप यहाँ से पब्लिक रखना चाहते हैं या अनलिस्टेड या प्राइवेट रखना चाहते हैं। हम तो अभी पब्लिक रखना नहीं चाहते, आपको अगर पब्लिक रखना है तो आप पब्लिक पे क्लिक कर सकते हैं। तो हम यहाँ से हम इसे अनलिस्टेड पे क्लिक कर देते हैं, प्राइवेट कर देते हैं, ठीक। प्राइवेट पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ से डन कर देते हैं। अभी हम जैसे ही ये कर दिए, अभी हमारा जो शेड्यूल है वो तैयार हो गया, ठीक। अभी हमारा यहाँ से शेड्यूल रेडी हो गया। अब हमें स्ट्रीम करने के लिए हमें यहाँ से छोटा कर लेना है इसे, vMix को भी हम छोटा कर लेंगे, ठीक। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, स्ट्रीम की को कॉपी करेंगे। अब यहाँ से हमें स्ट्रीम की को कॉपी किया था हमने, तो यहाँ से हमें स्ट्रीम की को पेस्ट कर देना है। और फिर स्ट्रीम यूआरएल को ले लेंगे, तो हम यहाँ से स्ट्रीम यूआरएल को ले लेते हैं। अब यहाँ से हम इसको भी पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको क्वालिटी क्या रखनी है, अगर आपका नेट स्पीड अच्छा खासा है तो आपको यहाँ से 2.5 एमबीपीएस पे क्लिक कर देना है, ठीक, ऐड कर देना है। अगर नेट आपका स्लो हो तो 1.5 एमबीपीएस कर सकते हैं, ठीक। मैं तो आपको सजेस्ट यही करूँगा कि आप यहाँ से 2.5 एमबीपीएस करें। फेसबुक का आपको दिया हुआ है, फेसबुक आप सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने नेट के अनुसार से फेसबुक का भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक। वैसे ही मैनुअली भी दिया है, आप अपने अनुसार से भी सिलेक्ट कर सकते हैं नेट के अनुसार से। अभी हम तो सजेस्ट करेंगे आपको कि आपका नेट अगर स्लो है, आप अगर आपका नेट फास्ट है तो आप इस पर सेलेक्ट करें और स्लो है तो इस पर सेलेक्ट करें। तो अभी हमारा नेट स्लो है तो हम इस पर सेलेक्ट करेंगे, ठीक। अब यहाँ से हमें सेव एंड क्लोज कर देना है। अब ये करने के बाद हमें क्या करना है कि यहाँ से हमें स्ट्रीम पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम स्ट्रीम पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने ये देखिए स्ट्रीम हो गया हमारा, ठीक। तो स्ट्रीम होने के बाद अभी देखेंगे हमारे सामने यह एक्सीलेंट का आपके सामने ये आने लगा, देख रहे हैं। अब यहाँ से हम कोई भी कमेंट करके पिन कर सकते हैं, ठीक। यहाँ से हम इसे कमेंट करके यहाँ से हम इसे पिन कर सकते हैं, ठीक। अभी हमने इसे पिन कर दिया। अभी देखिए वीडियो हमारा जो था वो चलने लगा। अभी हमें यहाँ से आप जो भी यहाँ फाइनल में करेंगे वही जाएगा। अभी मान लीजिए हमें यहाँ से नहीं डालना है तो हमारा बैनर वगैरह होगा, आप यहाँ से एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, ये हमारा बैनर हो गया, तो हम इसे बैनर को क्लिक किए रहेंगे। अभी जब हम यहाँ से गो लाइव करेंगे, यहाँ से गो लाइव हम जैसे ही करेंगे, ठीक, अब यहाँ से हम गो लाइव कर देंगे। गो लाइव करने के बाद जो हमारा वीडियोस रहेगा, ये हमारा वीडियोस, उसे हम यहाँ से प्ले कर देंगे, ठीक। अभी देखिए हमारा ये रेड कलर का भी बैनर दिखेगा हमारा। अभी देखिए बैनर दिख रहा है हमारा। अभी देखिए जस्ट मिनट में हमारा वीडियोस भी आ जाएगा। सबसे पहले आपको ये बता दूं कि यहाँ पे आपको गो लाइव का ऑप्शन दिखेगा, जो कि मैंने कर दिया। अगर आपको ना दिखे, जब तक आप गो लाइव नहीं करेंगे तब तक आपका स्ट्रीम लाइव नहीं होगा, यानी मीन्स हमारा कि यूट्यूब पे नहीं जाएगा, ठीक। आपको सबसे पहले गो लाइव पे क्लिक करना है, उसके बाद ही जाएगा। अभी देखिए हमारा ये लाइव जाने लगा, जो कि हमने इसे प्राइवेट करके रखा हुआ है। अभी आपको अगर पब्लिक करना है तो आप पब्लिक करेंगे तभी आपका यूट्यूब पे जाएगा। आप यहाँ से कमेंट कर सकते हैं, आपको यहाँ से पोल का ऑप्शन भी मिल जाता है, आप यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, अपना ऐड कर सकते हैं यहाँ से कैप्शन, ठीक। ये रहा हमारा यूट्यूब का। vMix में आपको लोगों को कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है। मान लीजिए एग्जांपल के लिए हमने ये इमेज ले लिया, यहाँ पे हमें सेटिंग पे क्लिक करना है। अब सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपको पोजीशन का ऑप्शन दिख जाएगा। आप यहाँ से पोजीशन पे जाने के बाद सबसे पहले टॉप पे जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से इसे कस्टमाइज आपको कर लेना है। यहाँ से अब जैसे ही छोटा करेंगे आप यहाँ से इस साइड, इस साइड, जिस साइड आप रखना चाहें यहाँ से लोगों को आप यहाँ से एडजस्ट करके रख सकते हैं। मान लीजिए इसे हमें और छोटा करना है, हम यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक। मान लीजिए एक लोगो हमारा यहाँ पे है, हम चाह रहे हैं कि ये डायरेक्टली हमारा यहाँ जाए, तो ये हमारा जो माइनस लगा हुआ है इसे हमें हटा देना है। तो अभी देखिए हमारा तु-, तुरंत ही इस साइड हमारा आ गया, ठीक। तो यहाँ से हम किसी भी इमेज को हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं, छोटा बड़ा करके। यहाँ से मान लीजिए हमारा ये है, अब इसे हम एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हमारा ये इमेज है, हम यहाँ से इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ जाएंगे, पोजीशन पे जाएंगे, पोजीशन पे जाने के बाद हम यहाँ से छोटा बड़ा इसे कर सकते हैं इमेज के अनुसार से। हम यहाँ से इसे क्रॉप कर सकते हैं, आपको क्रॉप का ऑप्शन दिख जाएगा राइट साइड में, आप यहाँ से इसे क्रॉप कर सकते हैं, ऊपर से, नीचे से, राइट और लेफ्ट साइड से हम यहाँ से इसे क्रॉप कर सकते हैं, अपने अनुसार से इसे हम एडजस्ट कर लेंगे, ठीक। यहाँ से हम इसे लोगो भी बना सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, ठीक। यहाँ से हम रीसेट कर देंगे तो जो भी हमारा सेटिंग, अ, हमने बनाया होगा यहाँ से रीसेट हो जाएगा। तो ये रहा हमारा रीसेट का ऑप्शन, आपको दिख जाएगा। मल्टी व्यू, ट्रायंगल, आपको ट्रायंगल, ट्रायंगल का ऑप्शन मिल जाएगा।
टेली लाइट का ऑप्शन मिल जाएगा, पीटीजी Camera ऐड करने के मिल जाएगा, एडवांस मिल जाएगा, आपको यहाँ से मिल जाएगा। कलर एडजस्ट, मान लीजिए हमें कलर एडजस्ट करना है तो यहाँ से आप कलर एडजस्ट कर सकते हैं, लोगों का जो भी हो आप यहाँ से अपने अनुसार से कलर एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक, यहाँ से ये अल्फ़ा का मिल जाता है। मान लीजिए हमें इसे थोड़ा सा वो करना है, ट्रांसपेरेंट करना है, थोड़ा थोड़ा ही हमारा दिखे, तो आप यहाँ से अल्फ़ा का यूज कर सकते हैं। कलर की, कलर की से हम यहाँ से क्रोमा रिमूव कर सकते हैं। मान लीजिए हमारा ये ग्रीन हो गया, कोई भी हम ग्रीन वीडियो लिए रहेंगे, ये हमारा मान लीजिए हम इसे ग्रीन कर दे रहे हैं। ठीक, अब ग्रीन को हमें हटाने के लिए यहाँ से हमें सेटिंग पे क्लिक करना है। सेटिंग पे क्लिक करने के बाद कलर की पे जाना है। कलर की की पे जैसे ही जाएंगे हमें कलर पे चेक कर देना है और यहाँ से क्रोमा पे लगा देना है। अब यहाँ से हम अपने अनुसार से हमारा जो बैकग्राउंड रहेगा वो हट जाएगा ग्रीन स्क्रीन का। ठीक, अब हम कुछ बेसिक चीज़ें जानेंगे जो कि आप सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ से पूरा प्रॉपर दिख जाएगा। यहाँ से डिस्प्ले आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए कोई भी डिस्प्ले आप सेलेक्ट करना चाहें, आउटपुट सेलेक्ट करना चाहें आप सेलेक्ट कर सकते हैं, किस साइज में आप आउटपुट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आप देखें रेशियो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, नॉर्मल ले सकते हैं, फुल स्क्रीन आप सिलेक्ट कर सकते हैं, वन टू जो आप सिलेक्ट करना चाहें शॉर्टकट में ऐड कर सकते हैं। डिस्प्ले आपका अगर तीन या चार इसमें डिस्प्ले आप ऐड कर सकते हैं। <clears throat> ठीक, आपको यहाँ आउटपुट NDI मिल जाता है, एसआरटी मिल जाता है। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सके, आप शॉर्टकट में इसमें तीन चार चार NDI आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ठीक, यहाँ से ऑप्शन आपको काफ़ी देखने को मिल जाएंगे जो कि start in advance mode, start में फुल डिस्प्ले, मैक्सिमाइज, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे ट्रांजिशन का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप यहाँ से ट्रांजिशन ऐड कर सकते हैं। ठीक, यहाँ से परफॉर्मेंस भी ऑप्शन मिल जाता है, आपने क्या ग्राफिक्स कार्ड वगैरह क्या लगाया है। मैंने एकदम लो क्वालिटी का लगा हुआ है, जो देख रहे हैं हम इस पर भी vMix आसानी से प्ले कर पा रहे हैं। ठीक, डिकोडर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, रिकॉर्डिंग का मिल जाएगा, लोकेशन यहाँ से कर सकते हैं, एक्सटर्नल आउटपुट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। अब इसमें दो आपको ऑप्शन दिख जाएगा। Audio का मिल जाएगा, आपका Audio अगर कुछ गड़बड़ आ रही हो तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। Enable notification, sound, call, messenger, fade, bell, black, show audio, आप यहाँ से बहुत सारे ऑप्शन दिख, दिख जाएगा आपको। <clears throat> Audio आउटपुट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से Audio आउटपुट सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आपका आउटपुट ना ले रहा हो तो। ठीक, अभी हमारा ये सिलेक्ट है, बेसिकली हमारा डिफ़ॉल्ट ही सिलेक्ट हो जाता है जो कि Audio मैनुअली के अनुसार से ही।
अब वेब कंट्रोलर, वेब कंट्रोलर का यूज यहाँ होता है, जैसे मान लीजिए हम लिंक को कॉपी करते हैं, लिंक को कॉपी करके हम यहाँ से अपने फ़ोन में या फिर किसी भी डिवाइस में हम यहाँ से इस आईपी को उसमें पेस्ट कर देंगे यूआरएल में। अब जैसे हम पेस्ट करेंगे यहाँ पे हमें पासवर्ड मांगेगा, तो जैसे ही हम पोर्ट ये पासवर्ड डाल देंगे ये हमारा ऑटोमेटिकली vMix का हमें पूरा प्रोसेस मिल जाएगा। हम यहाँ से इसे एक्सेस कर सकते हैं सिस्टम से। मान लीजिए कोई भी कट, टाइटल जो भी हो अनुसार हम यहाँ से इसे एडजस्ट कर सकते हैं इसी से। ठीक, आपको कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं होगी। यहाँ से वेब कंट्रोल का हमारा यूज यही होता है। टैली लाइट, टैली लाइट अगर यूज कर रहे होंगे तो आपको पता ही चल जाएगा। शॉर्टकट का यूज, शॉर्टकट का आप यूज करके आप मान लीजिए कोई भी हमें न्यूज वगैरह चलाना है तो हम <laughs> माउस से तो करेंगे नहीं, तो बेसिकली बेसिक सी बात है हम शॉर्टकट ऐड करेंगे। तो हम बहुत सारे अनेक इसमें शॉर्टकट ऐड करके अपने अनुसार से इसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक, तो शॉर्टकट हम सबसे इजी तरीका है, आप शॉर्टकट जरूर यूज करें। अगर न्यूज और इस लाइन में आप यूज कर रहे हैं, काफ़ी सारे इफेक्ट आप यूज कर रहे हैं तो शॉर्टकट का जरूर यूज करें। यहाँ से एक्टिवेटर मिल जाता है, स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट आप ऐड कर सकते हैं जो कि बहुत ही आपको आ, अच्छा है। आप अपने अनुसार से इसे स्क्रिप्ट आप अपने अनुसार से इसमें ऐड कर सकते हैं। ठीक, तो अबाउट का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आप इसमें अपना की वगैरह जो आपने की वगैरह डाल करके एक्टिवेट करके रखा है आप यहाँ से इसे देख पाएंगे। इस पे अबाउट पे क्लिक कर जैसे ही करेंगे। अब यहाँ से आप इंपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। इंपोर्ट भी आप इफेक्ट चाहें तो इसमें अपने अनुसार जो आपने स्क्रिप्ट किया हो आप इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। हम vMix के कुछ इफेक्ट के बारे में देखेंगे जो कि हमने तीन वीडियोस ऐड करके रखे हुए हैं। आपको यहाँ से इफेक्ट मिल जाएंगे। ठीक, यहाँ पे आपको कट का ऑप्शन मिल जाएगा, फेड का ऑप्शन मिल जाएगा। अब जैसे ही राइट क्लिक में एक एरो दिख रहा होगा आपको, एरो पे जैसे क्लिक करेंगे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक, यहाँ से जूम पे क्लिक कर देंगे। अब मान लीजिए हमें यहाँ पे है तो जैसे ही हम इफेक्ट पे क्लिक करेंगे जूम पे, अब हमारा इस तरह का इफेक्ट दिख जाएगा। अब मान लीजिए हमें कुछ ऐसे इसे इफेक्ट यूज करना है तो आपको इफेक्ट ऐसे इस तरह का इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक, अब यहाँ से जैसे ही करेंगे, मान लीजिए ये हमें करना है तो यहाँ से हम इफेक्ट जो भी ले लेंगे, मान लीजिए ये ले लिए तो हम यहाँ से करेंगे इस तरह का आपको इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। मान लीजिए इसे कर देंगे तो ये इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। यानी सारे जो दिख रहे हैं आपको ये सारे इफेक्ट का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। मान लीजिए हम इसे कुछ और इफेक्ट ऐड कर दें, सॉरी मर्ज का तो ऑप्शन है ही, हम यहाँ से फ्लाई का ऑप्शन ऐड कर देंगे इफेक्ट। यहाँ से फ्लाई का ऑप्शन आपको देखने को ऐसे इस तरह का मिलेगा। आप यहाँ से इसे इस इफेक्ट को यूज कर सकते हैं।
और भी चाहें तो हम यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। कट यानी मान लीजिए कैमरा में हमें नॉर्मली कट का ही यूज करना है, शॉर्टकट में ऐड करके हम यहाँ से कट का यूज कर सकते हैं। अगर शॉर्टकट आपको यूज करना नहीं अगर पता होगा तो मैंने इस पर शॉर्टकट पे वीडियोस बनाया है, आप वहाँ से जा कर के हमारे डिस्क्रिप्शन में या फिर Playlist में जा कर के देख सकते हैं। हमने काफ़ी vMix पर वीडियोस बनाया हुआ है जो कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा। ठीक, यहाँ से आप इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं और आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा जो कि यहाँ पे ओवरले का ऑप्शन, सॉरी ओवरले का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे जैसे ही ओवरले पे हम क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस मिल जाएगा। मान लीजिए हमने ये तीन चार सोर्स हमें मिल जाते हैं, ठीक, हम यहाँ से इसे यूज कर सकते हैं। मान लीजिए अभी इस तरह का कोई भी इफेक्ट हमें देखने को नहीं मिल रहा है, मान लीजिए ऐसे कर रहे हैं तो हमारे डायरेक्टली कट हो जा रहा है। ठीक, अब हम चाह रहे हैं कि इसमें थोड़ा एक नंबर में हमारा सोर्स में इफेक्ट ऐड हो जाए, तो हमें क्या करना है, ओवरले पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ओवरले पे क्लिक करेंगे आपको नंबर और टाइप और इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक, आप यहाँ से भी बॉर्डर वगैरह ऐड कर सकते हैं अपने वीडियोस में। ठीक, तो हम चलेंगे, पहला नंबर हम सोर्स हमारा चार दिया हुआ है और Stinger दिया है दो। हम इसमें पहले सोर्स में पहले ऐड कर लेंगे। मान लीजिए फुल स्क्रीन पे हमें करना है तो यहाँ से हम कट का नहीं जूम का यूज करेंगे पहले सोर्स पे, तो यहाँ पे हम पहला सोर्स पे क्लिक कर देंगे। अब मान लीजिए इफेक्ट ड्यूरेशन में हम 500 फीट, आप अपने अनुसार से किस टाइप का पॉपअप सा हमारे स्क्रीन पे शो हो, आप यहाँ से इसे ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको फ्रेम का ऑप्शन मिल जाता है, बहुत सारे आप फ्रेम वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे कर ओके कर देते हैं। अब यहाँ से हम ओके करते हैं। ठीक, जैसे मान लीजिए हमारा ये वीडियो चल रहा है, अब इसे हम ओके कर देंगे। एक पे जैसे ही करेंगे, देख रहे हैं जूम कितना इफेक्ट आपको देखने को मिल जाएगा इस तरह से। अब मान लीजिए हमें चेंज करना है तो फिर हमें जाना है इफेक्ट में। इफेक्ट में जाने के बाद यहाँ से हमें क्यूब जूम, जैसे मान लीजिए ये वाला इफेक्ट हमें यूज करना है, हम यहाँ से क्यूब जूम पे क्लिक कर देंगे तो आपको इस तरह का इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक, अब यहाँ से चेंज करना है तो आप बहुत सारे यानी सारे इफेक्ट आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। इसे आपको इस तरह का इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। अगर शॉर्टकट में ये हमारा है जो कि हमें बहुत ही आसान आसान तरीका है, हम यहाँ से इसे इस तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं इफेक्ट का यूज करके। हम कुछ vMix सॉफ्टवेयर।
के बारे में भी देख लेते हैं, कैसे हम इसे परचेस कर सकते हैं और कैसे हम इसे ख़रीद सकते हैं। ठीक, तो आपको यहाँ पे vMix के वेबसाइट पे आप चले जाएंगे vMix डॉट कॉम पे, तो आपको यहाँ से सपोर्ट टीम का ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने कोई परचेज किया हुआ है, ठीक, तो यहाँ से हमें ईमेल आईडी, सबसे पहले हम अपना नाम और किस डिपार्टमेंट से हैं, किस कंपनी से हैं, हम सब सबमिट करके मैसेज और अपना ईमेल सेंड कर देंगे। यहाँ से हम जैसे ही इसे मैसेज को सेंड करेंगे, हमारे ईमेल पे तुरंत ही रिप्लाई आ जाएगा कि हमें इसे कैसे यूज करना है। तो आपको फॉर्म भी मिल जाते हैं, आप यहाँ से फॉर्म देख करके आप अच्छी तरह से अपना कस्टमाइज कर सकते हैं कि इस तरह से आप किस तरह से आपको मैनेज करना है। ठीक, तो हम इसे बैक कर देते हैं। आपको यहाँ से डाउनलोड का ऑप्शन तो हमने बताया, ऑलरेडी बताया ही है। ठीक, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सोल्यूशन का ऑप्शन, मान लीजिए कोई भी आपको कोई भी डाउट हो तो आप यहाँ से सोल्यूशन कर सकते हैं। ठीक, सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं, सॉरी। यहाँ से परचेज का ऑप्शन दिख जाता है, आप यहाँ से परचेज कर सकते हैं। तो बाय नाउ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ से vMix सॉफ्टवेयर को आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको कौन सा वर्जन लेना है, किस हिसाब से आपके काम के अनुसार से। आप मान लीजिए फोर के आपको यूज करना है तो आप यहाँ से फोर के वर्जन यूज कर सकते हैं। मान लीजिए हमें कोई भी यूज करना है तो हम बेसिकली आपको सजेस्ट यही करेंगे कि आप यहाँ से जो नॉर्मली है हमारा यहाँ पे थ्री फिफ्टी डॉलर का, आप यहाँ से थ्री फिफ्टी वाला भी यूज कर सकते हैं। ठीक, जो कि आपको बारह मंथ के लिए मिलता है। आप यहाँ से इसको यूज कर सकते हैं बाई करके। आप यहाँ से बाय नाउ पे क्लिक करेंगे। अब क्लिक करते ही परचेज vMix सॉफ्टवेयर, आप इस पर करेंगे क्लिक तो आपको परचेज आप यहाँ से बाय नाउ कर लेंगे। आप अपने अनुसार से थ्री तीन सौ पचास में आप कन्वर्ट कर लीजिए। अगर इंडिया से हैं तो आप यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं, अगर बाहर के हैं तो अपने अनुसार से आप देख सकते हैं। इसमें मंथली प्लान भी आपको देखने को मिल जा रहा है इसमें। ठीक, और अगर जानकारी चाहिए तो इनके आप वीडियोस और फेसबुक पे जा कर के पूछ सकते हैं, या फिर मेल कर लीजिएगा, आप इनसे संपर्क करके आप इनसे पूछ सकते हैं। ठीक।